अब हम बात करने वाले हैं रक्षाबंधन को लेकर। भाई बहन का खुशियों भरा त्योहार। लेकिन भाई के खुशहाल जीवन के लिए जहाँ रक्षाबंधन पर बहनें बहुत सारी उम्मीदें रखती हैं और बहुत सारी उनके लिए प्रार्थनाएँ करती हैं, जब वो उनके हाथ में वो रक्षा से जुड़ा हुआ सूत्र बाँध देती हैं। आखिरकार रक्षाबंधन के दिन किस तरह के उपाय किए जा सकते हैं ताकि भाई बहन का जो ये रिश्ता है वो और भी पवित्र हो और भी ज़्यादा सुदृढ़ बने। चलिए आज उन्हीं उपायों के बारे में जान लेते हैं कि भाई के खुशहाल जीवन के लिए रक्षाबंधन पर राशि के अनुसार किस प्रकार के उपाय किए जा सकते हैं। भाई बहन का रिश्ता सबसे पवित्र माना जाता है। इसके लिए एक विशेष त्योहार रक्षाबंधन बना है। रक्षाबंधन श्रावण महीने की पूर्णिमा को मनाया जाता है। रक्षाबंधन में राखी या फिर रक्षा सूत्र का सबसे अधिक महत्व है। आम रीति के अनुसार इस अवसर पर बहनें अपने भाई की दाहिनी कलाई पर रक्षा सूत्र बांधती हैं और भाई बहनों को जीवन भर उनकी रक्षा का वचन देते हैं। हम आपको कुछ खास उपाय बता रहे हैं जिन्हें रक्षाबंधन के दिन बहनें करेंगी तो वे भी अपने भाई की रक्षा कर सकेंगी। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मंगल कामना करते हुए कुमकुम केसर का तिलक करके लाल रंग की राखी बांधे। बहनें भगवान गणेश जी को दूब तथा राखी अर्पित करें ताकि आपके भाई का क्रोध और स्वभाव ठीक हो जाए। अब वृषभ राशि की बात कर लेते हैं तो चांदी या सिल्वर रंग की राखी, दो मुखी रुद्राक्ष या मोती वाली राखी बांधें, तिलक करें, बर्फी की मिठाई खिलाएँ, बहनें शिवजी को जल धारा और राखी अर्पित करें तथा अपने दोनों के रिश्ते की मजबूती की प्रार्थना करें। मिथुन राशि, पन्ना युक्त या हरे रंग की तोता या पेंडुलम यंत्र वाली राखी बांधें। भाई का सोया हुआ भाग्य एवं राजयोग जाग जाएगा, मुराद पूरी होगी और मोतीचूर के लड्डू खिलाएँ। बहनें सूर्यदेव को जल चढ़ाएँ, देवी को सिंदूर और राखी अर्पित करें ताकि भाई की दुर्घटना से रक्षा हो सके। अगली राशि की बात कर लेते हैं। अगली राशि है कर्क राशि। सफेद या क्रीम रंग के धागे से बनी मोतियों या गोमती चक्र युक्त राखी भैया को बांधने से भाग्य चमक उठेगा। केसर युक्त खीर खिलाएं। भगवान गणेश को बेलपत्र और राखी अर्पित करें। इससे आपके भाई के करियर के उतार चढ़ाव भी दूर होंगे। चलिए अगली राशि की बात कर लेते हैं, सिंह राशि के जातकों के बारे में कि आखिरकार उनके लिए क्या उपाय हो सकता है। उगता हुआ सूर्य या सात घोड़े वाली राखी भाई को बांधे, लाल चंदन से तिलक कर पनीर की जलेबी खिलाए, शिवजी को चंदन अर्पित करें और इसके बाद राखी अर्पित करें। इससे आपके भाई का स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। कन्या राशि, हरा डोरा राखी हरा मरगज युक्त बांधे, पिस्ता खिलाएँ तथा पिंजरे में बंद दो तोते आज़ाद करवा दें। बंद भाग्य खुल जाएगा, व्यापार एवं नौकरी चल निकलेगी। दस किन्नरों को हरे वस्त्र एवं मिठाई दें। हनुमान जी लाल फूल और रक्षा सूत्र उन्हें अर्पित करें। इससे आपके भाई को मनचाही सफलता मिलेगी। अगली राशि की बात कर लेते हैं, तुला राशि की। भगवान कृष्ण को माखन मिश्री का भोग लगाएँ, फिर रक्षाबंधन भी अर्पित करें। इससे आपके भाई का पारिवारिक और वैवाहिक जीवन सुखी होगा। वृश्चिक राशि की बात कर लेते हैं। बालूशाही खिलाएँ, लाल चंदन का टीका करके लाल गुलाबी पतंग वाली राखी बांधें। पीपल के वृक्ष में जल डालें, वही दीपक जलाएँ, किसी डाल पर रक्षा सूत्र बांधें। इससे आपके भाई की संतान संबंधी समस्या दूर होगी। अगली राशि की बात करते हैं, धनु राशि की। सफ़ेद फिरोजी रंग की राखी बांधें, काजू की बर्फ़ी खिलाएँ, शिवजी को इत्र और जल अर्पित करें। इसके बाद राखी अर्पित कर दें। इससे आपके भाई की दुर्घटनाओं से रक्षा होगी। तो देखिए, ये जो तमाम हम उपाय बता रहे हैं, मन में अगर किसी तरह की शंका भी आपके आ रही है कि क्या सचमुच में ये जो उपाय हैं इन्हें करने से आपको आ, कहीं सफलता मिलेगी या नहीं मिलेगी, या फिर आप ये चाहते हैं कि आपके भाई की रक्षा हो रही है या इसको लेकर के कोई और नकारात्मक विचार आपके मन में आ रहा है, तो आपकी स्क्रीन पर लगातार नंबर मौजूद है, आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। चलिए अगली राशि की बात कर लेते हैं, मकर राशि की बात करते हैं। मोर वाली राखी बांधें, इमरती की मिठाई खिलाएँ, कच्चा दूध एवं इमरती नौ बार उतार कर काले कुत्ते को खिलाए। भगवान कृष्ण को हल्दी का तिलक लगाकर राखी अर्पित करें। इससे आपके भाई को आर्थिक कष्ट कभी नहीं होंगे। कुंभ राशि की बात करते हैं। आसमानी फिरोजा रंग की राखी बांधें, ढोकला खिलाएँ, हनुमान जी को लाल फूल और रक्षा सूत्र अर्पित करें। इससे आपके भाई का स्वास्थ्य और रोजगार उत्तम होगा। मीन राशि की बात कर लेते हैं तो शिव जी को दही और जल अर्पित करें, उनको राखी अर्पित करें। इससे आपके और आपके भाई के रिश्ते मजबूत होंगे। केसर का तिलक करके पीली संतरी कलर की राखी बांधें, केसरवटी एवं राजभोग की मिठाई खिलाएँ, दस दिव्यांगों को जिमाएँ, बिगड़े काम आपके जरूर बनेंगे।
तो ये थी राखी के दिन किए जाने वाले उपाय। वो भी हमने आपको ये राशि के अनुसार बताए हैं। मन में किसी भी तरह की कोई भी शंका है तो कॉल कीजिए, आपकी स्क्रीन पर लगातार मौजूद है नंबर, और नंबर पर आप कॉल करेंगे तो और भी तरह की परेशानियां, या तो एस्ट्रोलॉजिकल परेशानी है, या फिर आप टैरो कार्ड रीडिंग करवाना चाहते हैं, या फिर पामिस्ट्री के माध्यम से अपने हाथों की रेखाओं के माध्यम से अपने भविष्य के बारे में जानना चाहते हैं, तो तमाम जानकारी आपको उपलब्ध करवाई जाएगी। आपकी स्क्रीन पर लगातार नंबर मौजूद है। और जिन दर्शकों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको आने वाले दिनों में जो हमारे तमाम अपडेटेड वीडियोज़ हैं वो देखने को मिलते रहें। और साथ ही हमारे वीडियोज़ को शेयर भी कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आपके स्क्रीन पर लगातार तमाम जानकारी मौजूद है। फिलहाल दीजिए इजाज़त, नमस्कार।